Top three best waterproof smartphone in twenty twenty one. तो यार अगर आपको Waterproof smartphone चाहिए, आज हम इसी टॉपिक की बात करेंगे। प्राइस के अकॉर्डिंग बात करते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं अगर आपका बजट पच्चीस हज़ार से लेकर तीस हज़ार हो जाता है, इस बजट रेंज की बात कर लेते हैं। तो भाई अगर आपका बजट पच्चीस से तीस हज़ार है, इस प्राइस रेंज में मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपके लिए परफेक्ट डील हो सकता है L G G eight X को। अगर इस smartphone की मैं बात करूँ, सबसे पहले इसका बजट रेंज पहले बहुत ही ज़्यादा था, आपको पचास हज़ार के बजट रेंज में ये smartphone देखने को मिलता था, लेकिन अभी इसका प्राइस कम हो गया, आपको तीस हज़ार के बजट रेंज में देखने को मिल जाता है, जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा सही चीज़ होने वाली है। वो कैसे होने वाली है मैं आपको बता देता हूँ कि आपको ये smartphone फाइव जी तो नहीं देखने को मिलता, लेकिन इसके स्पेसिफिकेशन, इसका डिज़ाइन, इसका लुक आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है, because इस smartphone में आपको डुअल डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। मतलब तीस हज़ार के बजट रेंज में आपको डुअल डिस्प्ले देखने को मिल जाना, वो भी ओलेड डिस्प्ले इसमें देखने को मिलती है, जो कि बहुत ही ज़्यादा तगड़ी होने वाली है। अगर आप Netflix, Prime Video, YouTube video देखने के ज़्यादा शौकीन हो, आपके लिए ये smartphone परफेक्ट डील हो सकता है। प्लस ये smartphone थ्री सिक्सटी डिग्री पूरा ओपन हो जाता है, इसकी सेल्फी बहुत तगड़ी है। आप फ्रंट सेल्फी में मतलब अपना फेस देख सकते हो कि कैसी आ रही है कैसी नहीं आ रही। बैक बैक कैमरे में भी आप अपना फेस जो है वो देख सकते हो, because आपको डुअल डिस्प्ले देखने को मिलती है ना, तो that's why आपका जो सेल्फी एक्सपीरियंस है, फोटो एक्सपीरियंस है, वो बहुत ही ज़्यादा इस smartphone में तगड़ा होने वाला है। एंड अगर मैं बात करूँ इसके प्रोसेसर की, भाई अगर आप हार्डकोर गेमिंग करना चाहते हो, आप सभी के लिए भी ये smartphone परफेक्ट डील होने वाला है, because इसमें आपको स्नैपड्रैगन एट फिफ्टी फाइव का प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि सिक्स जी बी रैम के साथ देखने को मिलता है। अपने मेन टॉपिक की बात करते हैं कि Waterproof smartphone है कि नहीं है। हाँ यार, Waterproof smartphone आपको मिल जाता है। इसमें आपको I P sixty eight water and dust resistant rating देखने को मिल जाती है। मतलब आप वन पॉइंट फाइव मीटर तक जो है अपने फ़ोन को पानी में डिप कर सकते हो, आधे घंटे तक तो नॉर्मली आप रख सकते हो। प्लस भाई मैं आपको ये भी चीज़ बताने चा बता देना चाहता हूँ, आपको मिलिट्री ग्रेड सर्टिफाइड जो है वो ये smartphone देखने को मिलता है। अगर आपका फ़ोन गिर भी जाता है, कहीं पर भी गिर जाता है, तो आपका फ़ोन जल्दी टूटने वगैरह नहीं वाला, because इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो भी बहुत ज़्यादा तगड़ी मिल जाती है। प्लस भाई एल जी ब्रांड है, ट्रस्टेड ब्रांड है, टॉप ब्रांड में से आता है। तो भाई अगर आपका बजट पच्चीस से तीस हज़ार है, इस प्राइस रेंज में आपको Waterproof smartphone चाहिए तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा सही चीज़ होने वाली है L G G eight X. आप इस smartphone की ओर जा सकते हो। आगे बात करते हैं नंबर फोर की। नंबर फोर की बात करूँ यार, नंबर फोर पर मैंने रखा है Samsung Galaxy S twenty F E को। तो सबसे पहले भाई मैं आपको ये चीज़ बता देना चाहता हूँ कि आपको फाइव जी smartphone देखने को मिल जाता है। इसके कलर वगैरह भी बहुत ही प्यारे देखने को मिलते हैं। इसके कलर मतलब आपको छः कलर्स में, सिक्स कलर्स में देखने को मिलता है। जो भी भाई आपको सही लगता है आप उसकी ओर जा सकते हो। आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि वन ट्वेंटी रिफ्रेश रेट के साथ देखने को मिलती है।
सेवन नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के साथ इसका प्रोसेसर बेस्ड है। अगर आपने हार्डकोर गेमिंग करनी है आप इजीली नॉर्मली कर सकते हो। इसका कैमरा क्वालिटी बहुत ही तगड़ी है, आप बैक कैमरे में भी फोर के शूट कर सकते हो, आप फ्रंट कैमरे में भी फोर के शूट कर सकते हो। प्लस अपने मेन टॉपिक की बात करते हैं, Waterproof smartphone आपको देखने को मिल जाता है। I P sixty eight water and dust resistant rating इसमें भी देखने को मिल जाती है, मतलब वन पॉइंट फाइव मीटर तक आप इसको भी डिप करके रख सकते हो भाई पानी में आधे घंटे तक, ठीक है। तो आप नॉर्मली यूज़ कर सकते हो, कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं आने वाली। सैमसंग भी एक ट्रस्टेड ब्रांड है, टॉप ब्रांड में से आता है। प्लस भाई इसका तो डिज़ाइन, इसके कलर वगैरह, लुक वगैरह, इसके मतलब smartphone का बहुत ही ज़्यादा आपको अपर देखने को मिल जाता। तो भाई अगर आपने अभी तक नहीं चेकआउट किया था Samsung Galaxy S twenty F E को, एक बार आप चेकआउट ज़रूर करना, because आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। आगे बात करते हैं नंबर थ्री की। नंबर थ्री की बात करूँ, नंबर थ्री पर यार मैंने रखा आईफोन इलेवन को। तो भाई अगर आपका बजट मतलब चालीस से पचास हज़ार हो जाता है या थोड़ा सा भी अगर आपका बजट अपर हो जाता है, इस प्राइस रेंज में आपको देखने को मिल जाता है आईफोन इलेवन आपके लिए परफेक्ट डील होने वाला है भाई अगर आप एप्पल लवर हो। प्लस इसके कलर वगैरह भी बहुत प्यारे देखने को मिलते हैं, ये भी आपको सिक्स कलर्स में देखने को मिलता है, सभी कलर इसको बहुत ही ज़्यादा सूट करते हैं, ठीक है। तो भाई अगर आपने smartphone की ओर जाना है आप जा सकते हो। मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि आपको फाइव जी smartphone नहीं देखने को मिलता, लेकिन इसके स्पेसिफिकेशन बहुत ही ज़्यादा तगड़े हैं। सबसे पहले अपने मेन टॉपिक की बात करते हैं, इसमें भी आपको I P sixty eight water and dust resistant rating देखने को मिल जाती है, Waterproof smartphone आपको देखने को मिल जाता है। एंड इसमें आपको ए थर्टी बायोनिक चिपसेट देखने को मिलता है जो कि बहुत ही ज़्यादा तगड़ा है भाई। अगर आपने हार्डकोर गेमिंग करनी है, मल्टीटास्किंग करनी है, या कोई भी आपने कोई हैवी एप्लीकेशन डाउनलोड इंस्टॉल करनी है अपने फ़ोन पे, आप ईजिली नॉर्मली कर सकते हो। फोर जी बी रैम के साथ आता है एंड इसके तीन वेरिएंट देखने को मिलते हैं स्टोरेज के, sixty four G B storage, one twenty eight G B storage, two fifty six G B storage. मैं आपको रिकमेंड करना चाहता हूँ भी आपने one twenty eight G B storage के और मिनिमम जाना ही जाना है, आपने sixty four G B storage के और नहीं जाना, because इतना स्टोरेज आपके लिए आगे जाके बिल्कुल भी काम नहीं आने वाला। वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट करता है, बैटरी थोड़ी सी कम है, जल्दी ख़त्म हो जाती है और कोई भी इशू नहीं देखने को मिलता है smartphone में। तो भाई मेन स्पेसिफिकेशन तो भाई मैंने आपको बता दिया, एक एक चीज़ बता दिया आईफोन इलेवन में क्या मिलता है क्या नहीं मिलता, आपके लिए पसंद आने वाला है कि नहीं आने वाला। तो भी अगर आपको लाइक आईफोन इलेवन चाहिए, Waterproof smartphone चाहिए, आप इस smartphone के और भी जा सकते हो। आगे बात करते हैं नंबर टू की। नंबर टू की बात करूँ, नंबर टू पे यार मैंने रखा है Samsung Galaxy Note twenty Ultra को। अगर इस smartphone की बात करूँ, सबसे पहले आपको फाइव जी smartphone देखने को मिल जाता है। कलर इसके भी बहुत ही ज़्यादा प्यारे देखने को मिलते हैं, ज़्यादा कलर वगैरह इसके तो चलो नहीं आते, तीन कलर्स में आता है, तीन वेरिएंट में देखने को मिलता है। इसमें आपको एक्सनॉक्स नाइन नाइन जीरो देखने को मिलता है, प्रोसेसर जो कि सेवन नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के साथ बेस्ड है, बहुत तगड़ा है भाई। अगर आपने इसमें भी हार्डकोर गेमिंग करनी है, मल्टीटास्किंग करनी है, कोई हैवी एप्लीकेशन डाउनलोड इंस्टॉल करनी है, आप नॉर्मली यूजली कर सकते हो। प्लस आपके इसमें आपको डायनामिक एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है जो कि वन ट्वेंटी रिफ्रेश रेट के साथ देखने को मिलती है। इसमें भी आपको I P sixty water and dust resistant rating देखने को मिल जाता है। एंड ये सभी चार्जिंग सपोर्ट करता है, मतलब रिवर्स चार्जिंग भी सपोर्ट करता है, फास्ट चार्जिंग भी सपोर्ट करता है, वायरलेस चार्जिंग वगैरह भी सपोर्ट करता है। इसकी खासियत की बात करते हैं, मतलब इसके एक प्लस पॉइंट आ जाता है कि जो इसका कैमरा है यार, आप फोर के में शूट कर सकते हो फ्रंट कैमरे में एंड आप बैक कैमरे में एट के वीडियो शूट कर सकते हो, जो कि और किसी फ़ोन में आपको ये ऑप्शन नहीं देखने को मिलती, एप्पल में भी नहीं देखने को मिलती, जो कि Samsung Galaxy Note twenty Ultra में एक खासियत आपको देखने को मिल जाती है। तो आप जा सकते हो Samsung Galaxy Note twenty Ultra की ओर। आगे बात करते हैं नंबर वन की। नंबर वन की बात करूँ या नंबर वन पर यार मैंने रखे हैं एप्पल की ओर से smartphone. आप आईफोन ट्वेल्व की ओर जा सकते हो, आईफोन ट्वेल्व मिनी की ओर जा सकते हो, या फिर अगर आपने आईफोन ट्वेल्व प्रो की ओर जाना है, आईफोन ट्वेल्व प्रो मैक्स की ओर जाना है, इनमें से कोई भी आप smartphone की ओर जा सकते हो। अगर आपने आईफोन इलेवन प्रो मैक्स की ओर जाना है आप उसकी ओर भी जा सकते हो। आपको सभी में I P sixty eight rating मिल जाती है। ये सभी smartphone आपको वाटरप्रूफ देखने को मिल जाते हैं एप्पल की ओर से। इनमें से आप कोई भी लेना चाहते हो आप ले सकते हो। अगर आपका बजट मतलब अगर आपका बजट सत्तर हज़ार से लेके एक लाख है, एक लाख बीस हज़ार तक है, तो आप इन स्मार्टफोन्स के और नॉर्मली ईजिली जा सकते हो। तो यार अभी मैंने आपको इतने smartphone बता दिया जो कि Waterproof smartphone है। तो I hope कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी यार। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना, दोस्तों को भेज देना, दोस्तों के भी दोस्तों को भेज देना, उनको भी कह देना कि चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को करते लाइक एंड Instagram पे कर फॉलो। लिंक वगैरह यार आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा, उसको चालू कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो मैंने वीडियो के साथ। Thank you.